ITI group Deoria YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएँगे फोर वायर सीलिंग फ़ैन के बारे में, यानी जिस सीलिंग फ़ैन से चार वायर निकला होता है, यानी दो वायर दो कलर का जो हमारा निकला होता है, यानी दो दो जो हमारा वायर होता है एक एक कलर का जो निकलता है, उसका कनेक्शन कैसे करते हैं उसके बारे में हम आप लोगों को बताएँगे कैपेसिटर और स्विच के साथ में दोस्तों। इसलिए दोस्तों हम इसके आगे अगले वाले वीडियो में थ्री थ्री पॉइंट वायर यानी जो हमारा थ्री वायर होता है उसका कनेक्शन कैसे करते हैं कैपेसिटर के साथ में दोस्तों, उसके भी बारे में हम आपको नॉलेज देंगे। उसके अगले वीडियो में सी एस आर यानी कॉमन रनिंग स्टार्टिंग के भी बारे में हम आप लोगों को जानकारी देंगे कि कैसे जांचते हैं। यानी इन सब वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को दबा करके रखें ताकि कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए दोस्तों। अब हम इसका कनेक्शन करके आपको दिखा रहे हैं कि इसका कनेक्शन हम लोग कैसे करते हैं। देख रहे हैं आप सभी लोग कि जो सीलिंग फ़ैन हमारा होता है उससे दो कलर का वायर निकल रहा है आपके सामने। दो वायर आपका ब्लैक कलर का है और दो वायर आपका रेड कलर का है। यानी इसमें आपको एक पॉइंट कॉमन बनाना रहता है और एक पॉइंट स्टार्टिंग और एक पॉइंट रनिंग दोस्तों। इसमें अब हम लोग कैसे कॉमन और रनिंग और स्टार्टिंग कैसे निकालते हैं उसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जानकारी ज़रूर देंगे। इसमें हम आप लोगों को बताते हैं, यानी जो चार कलर का वायर होता है उसमें से दो कलर का वायर, यानी अगर हमारा ब्लू और ब्लैक होगा तो दो ब्लू कलर का एक, यानी एक हो गया, यानी अंदर वाली बाइंडिंग का हो गया, और दो ब्लैक कलर का होगा तो बाहर वाले के बाइंडिंग के हो गए। इसमें आप देखेंगे जो रेड कलर का दो वायर है ये आपका बाहर वाले बाइंडिंग का है, और जो दो कलर का वायर है यानी आपका एक वायर है जो ब्लैक कलर का है ये आपका अंदर वाले बाइंडिंग का वायर है। यानी इसमें से एक ब्लैक और एक रेड को आप कॉमन बनाते हैं जिस पर फेज या न्यूट्रल आप सप्लाई दे सकते हैं दोस्तों। यानी हम इसमें अब स्विच के सहारे से इसमें कनेक्शन आपको दे करके दिखा रहे हैं कि इसमें कनेक्शन कैसे देते हैं। यानी सबसे पहले दोस्तों करेंगे क्या, जो आपका सीलिंग फैन है जो इसमें कॉमन बनाया है हमने, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका ये वाला वायर है यानी जिस पर सी बनाया हमने, ये आपका कॉमन है जिस पर आप फेज या न्यूट्रल अपना देंगे दोस्तों। तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ, हाँ अब देखेंगे यानी सबसे पहले जो फेज आता है यह हमारा फेज चला जाता है स्विच में। अब यहाँ स्विच में चला गया फेज, यानी फेज जो सप्लाई हमारा स्विच में चला गया, और यहाँ से निकल करके दोस्तों ये आपके सप्लाई चली जाती है किस पर, कॉमन पे। यानी आपकी जो फेज सप्लाई है कॉमन के पास में चली जाती है। अब कॉमन पे जो हमारा फेज है ये चला गया, अब न्यूट्रल पाएगा तो हमारा सीलिंग फैन चलेगा। यानी दो कलर का जो वायर है यानी एक रेड और एक ब्लैक, ये कैपेसिटर के दोनों पॉइंटों पर जोड़ देते हैं दोस्तों। और इसके बाद से क्या करते हैं, यानी जो आपकी न्यूट्रल सप्लाई है इस न्यूट्रल सप्लाई को हम यहाँ से इंडिकेट कर रहे हैं। ये न्यूट्रल सप्लाई आप लेकर के चले जाएँगे कहाँ पे, यानी इस वायर में। अगर इसमें हम लोग देंगे, यानी कैपेसिटर में से दोनों में से किसी एक पॉइंट पर हम लोग सप्लाई को देते हैं, जिससे आपका जो सीलिंग फैन होता है ये सीधा चलना चालू हो जाता है दोस्तों। अगर ये सीधा नहीं चलता है तो उस स्थिति में आप जिस पॉइंट पर रेड वाले पर हमने कैपेसिटर के या न्यूट्रल की सप्लाई जोड़ा है तो आप वहाँ से हटा करके ब्लैक वाले सप्लाई पर जोड़ देंगे तो आपका फैन जो है चलना चालू कर देगा। लेकिन उम्मीद यही रहता है कि आपका जो कैपेसिटर का पहला पॉइंट यानी जो रेड वाला पॉइंट है, इस पर आपका कार्य करना चालू कर देता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों आप सभी लोग आ, मतलब कि ऐसे इस प्रक्रिया से जो चार बार चार कलर का हमारा जो वायर होता है, इन जो चार फोर वायर होता है, उस पर आप लोग ये कनेक्शन कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपको जानकारी देंगे किसी किसी पंखे से हमारा तीन वायर निकला होता है, ये क्यों निकला होता है, उसके भी बारे में आप जानकारी देंगे। इसलिए दोस्तों आप जो लोग नेक्स्ट वीडियो का इंतजार जरूर करें, नेक्स्ट डे में हम वो वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you, all the best आप सभी लोगों को।